अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मेरा नाम रुखसार है और आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ CHICKEN CRISPY बनाने की recipe. CHICKEN CRISPY बनाना नहायत ही आसान है और बहुत ही जल्द बनकर ये तैयार हो जाती है। बस इसकी जो है कुछ बातों का ध्यान रखना है जो मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो इंशाल्लाह ये बहुत ही टेस्टी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार होने हो जाती है। तो आइए वक्त को ज़ाया ना करते हुए हम देखते हैं कि CHICKEN CRISPY बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ें। Recipe स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें प्लीज़, और रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी CHICKEN CRISPY की recipe जो है वो कैसी लगी। तो CRISPYCHICKEN बनाने के लिए यहाँ मैंने जो है 600 ग्राम चिकन लिया है और इस तरीके के इसके लंबे लंबे जो पीसेस करवा लिए। पीसेस जो मीडियम साइज़ के ही करना, बहुत पतले भी नहीं और बहुत जाड़े भी ना हो। अब हम करते हैं इसको मैरिनेट। मैरिनेट करने के लिए आ, सबसे पहले हम इसमें डालने वाले हैं कुछ मसाले जो कि इस तरीके से है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक, हिस्ब ज़ायका डालेंगे। यहाँ पर मैं लगभग वन टीस्पून डाल रही हूँ। और नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सोया सॉस और वन हाफ वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे विनेगर और तीन टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर और साथ ही इसमें जाएगा दो टेबल स्पून भरकर मैदा, ठीक है। और नेक्स्ट हम इसमें ऐड करने वाले हैं ब्लैक पेपर वन टीस्पून और एक जो है अंडा अंडा डालने वाले हैं। अंडे का सिर्फ वाइट डालेंगे, येलो पार्ट नहीं डालना है इसे। और अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ना फ्राई करने वाले हैं, क्योंकि हम CRISPYCHICKEN बना रहे हैं तो इसलिए हमने यहाँ पर मैदा और जो कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा किया है, ठीक है। तो ये देखिए हमारी खूब अच्छे से कोटिंग हो गई है। अब हम इसे करते हैं डीप फ्राई। डीप फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने एक पैन में जो है खूब ज़्यादा सा तेल डालकर गर्म कर लिया है। तेल को खूब अच्छा से गर्म करना है ज़्यादा। उसके बाद जो हम एक एक करके जो हमारे चिकन है ना उसे फ्राई करेंगे। आ, थोड़ी देर हम इसे हाई पर और फिर जब फ्लिप करेंगे ना तो इसे मीडियम पे रख के अलट पलट करके खूब अच्छी क्रिस्पी करना है। तो ये पार्ट जो बहुत ज़रूरी है CHICKEN CRISPY बनाने के लिए। इसे जितनी अच्छी हमारी CHICKEN CRISPY होगी ना उतनी अच्छी बनकर तैयार होगी ये।
तो यहाँ एक एक करके हमने सारे जो चिकन डाल दिए हैं और इसके बाद हम इसे अलट पलट करके फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे चिकन का कलर जो है चेंज हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी की चिकन जो भी जो है हम इसी तरीके से है वो फ्राई कर लेंगे। तो CHICKEN CRISPY फ्राई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो हमारी चिकन ये क्रिस्पी हो गई है। अब हम नेक्स्ट बाकी की भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। नेक्स्ट हम ऐड करने वाले हैं बघार के लिए एक मीडियम साइज़ की स्लाइस मैंने प्याज ली है। हाफ़ टेबल स्पून मैंने जो है ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है। डेढ़ टेबल स्पून मैंने भरकर यहाँ पर एकदम बारीक बारीक जो है लहसुन काट लिया है। लहसुन आप ज़्यादा भी ले सकते हैं इससे, क्योंकि लहसुन की क्वांटिटी ज़्यादा अच्छी लगती है। तीन से चार हरी मिर्चें बीच में से मैंने कट कर लिए। जो है तीखा आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। और दो शिमला मिर्च मैंने इस तरीके से लंबे लंबे इसके स्लाइस कर लिए हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट जो हम तैयार कर लेते हैं सॉस। ये तैयार करने से क्या होता है ना, हमको बघार के लिए थोड़ा इजी जाता है। तो पहले हम सारे सॉसेज जो है एक बोल में निकाल लेते हैं। तो तीन टेबल स्पून भरकर मैं यहाँ पर ले रही हूँ जो है अपना शेज़वान चटनी जो होती है ना, शेज़वान सॉस, वो ले रही हूँ मैं यहाँ पर। सॉस नहीं, सॉरी, चटनी ले रही हूँ तीन टेबल स्पून। आप सॉस भी ले सकते हैं। और दो टेबल स्पून हम इसमें लेंगे चिली सॉस, दो टेबल स्पून भर कर लेना है, अच्छी क्वांटिटी में लेना है। साथ ही हम दो लेंगे, दो टेबल स्पून भर कर लेंगे टमाटो केचप, इसे भी अच्छा खासा भर के लेना है हमें इसे। टेबल स्पून दो ले रही हूँ यहाँ पर। और साथ ही हम इसमें ऐड करने वाले हैं वन टेबल स्पून जो है डार्क सोया सॉस। डार्क नहीं तो लाइट वाला आप दो टेबल स्पून ले सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ हनी का इस्तेमाल करने वाले हैं एक टेबल स्पून भरकर, इसका इस्तेमाल हमें लास्ट में करना है। अभी जितने भी सॉसेज हमने जो डाले हैं ना, उसे हम मिक्स कर लेते हैं। ये बनाने से क्या होगा, जब हम बघार में डालेंगे ना इसे तो बहुत इंस्टेंट बघार करना होता है, तो इजी होगा ये, ठीक है। तो ये देखिए हमारी सारी जो है चिकन जो है फ्राई होकर तैयार हो गई, काफ़ी क्रिस्पी बनी है जैसा कि आप देख सकते हैं ये। अब हम नेक्स्ट करते हैं इसका फ़ाइनल प्रोसेस। तो मैंने क्या किया है, तीन टेबल स्पून ना बड़ी से कढ़ाई में तेल डाल दिया है और हाई फ्लेम पे इसे खूब अच्छे से गर्म होने देंगे, ठीक है। जैसे हमारा तेल अच्छा गर्म हो जाएगा ना, हमने जो अदरक और लहसुन चॉप करके रखी हुई है बारीक उसे डालेंगे। साथ ही जो प्याज हमने निकाली है वो भी जाएगा इसमें, और साथ ही हरी मिर्ची भी जाएगी, और जो शिमला मिर्च हमने कट करके रखी हुई थी वो सारी चीज़ें डालेंगे। तो जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, चाइनीज़ में जो है हमें बघारते वक्त कभी भी बड़ा सा हैवी पैन लेना होता है और फ्लेम को हाई रखना होता है। बिल्कुल भी तेल ठंडा नहीं चलता है इसमें, तेल को भी खूब अच्छे से गर्म होने देना है और उसके बाद में जो भी प्रोसेस इसका होता है वो फास्ट फास्ट हमें करना होता है, ठीक है। तो ये देखिए कुछ सेकंड के लिए हमें इसे जो अच्छे से सौटे कर लेंगे तो सारी चीज़ें जब ढीली हो जाती है ना, तो हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने सॉसेस मिक्स करके रखे हुए ना। इसमें मैंने तीन टेबल स्पून भरकर पानी डाला है ताकि ये डालते के साथ में लग जा लग ना जाए, क्योंकि हमारी फ्लेम बहुत हाई है। तो तीन टेबल स्पून पानी डाला है। अब इसमें इसको डाल देंगे और डालने के बाद में अच्छे से इसे हाई फ्लेम पर ही आ, मिक्स करेंगे तमाम चीज़ों को।
ठीक है, हमको ना तीस से चालीस सेकेंड के लिए इसे, या बहुत हुआ तो एक मिनट के लिए इसे हमें थोड़ा सा मिक्स करना है। और वन टीस्पून भर के हम फिर से जो है इसमें भी ब्लैक पेपर डाल देंगे ये। तो जैसे ये कुक हो जाएगा ना तो इसका कलर देखिए आप चेंज होना शुरू हो जाता है सॉसेस की वजह से ये। तो इसे, इसकी कंसिस्टेंसी हमें इसी तरीके से रखना है, ना बहुत पतली और ना बहुत ही गाढ़ी। और उसके बाद ही हम जो कंसिस्टेंसी का ध्यान रखते हुए जो है जो चिकन हमने फ्राई की थी उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बस कुछ देर के लिए ही फ्लेम को इसमें हाई रखना है, बाकी जो मिक्सिंग का काम है हमें फ्लेम बंद करके ही करना है ये। ठीक है तो ये देखिए एक मिनट में सारी चीज़ें हमारी मिक्स हो चुकी है ये। अभी हम क्या करेंगे, फ्लेम को बंद करेंगे। फ्लेम को बंद करने के बाद इसे ना अच्छी तरीके से मिक्स करते रहेंगे ताकि जो मसाले अच्छे से इसमें जो है कोट हो जाए ये। ठीक है तो ये देखिए हमारी ना लास्ट में हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून भरकर हनी। हनी डालना इसमें बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिना हनी का जो है ना इसका जो रियल टेस्ट होता है वो नहीं आने वाला है। तो ये बन के तैयार हो चुकी है, अब हम इसे करते हैं सर्व।